फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा दस की समाजिक विज्ञान का यहाँ पे यूपी बोर्ड के द्वारा 2024 के लिए जो सिलेबस जारी किया गया है, यहाँ समाजिक विज्ञान का कंप्लीट सिलेबस देखेंगे। तो फ्रेंड्स, आप यदि सिलेबस के अकॉर्डिंग यदि अपना तैयारी करते हैं तो आप बोर्ड के एग्ज़ाम में 95 प्रतिशत अंक लाने से कोई नहीं रोक सकता है। चलिए फ्रेंड्स, टोटल सिलेबस देखते हैं कि आपके समाजिक विज्ञान का सिलेबस क्या है। देखिए फ्रेंड्स, इसका इकाई चार भागों में बांटा गया है। इस इकाई को पहले इकाई में आपको क्या करना है कि भारत और समकालीन विश्व इतिहास के बारे में पढ़ना, जहां से 20 नंबर के आपके पेपर में प्रश्न आने वाले हैं। दूसरा भाग है समकालीन भारत भूगोल, यहाँ से भी 20 नंबर के आपके प्रश्न आने वाले हैं। फिर इसके अलावा तीसरा भाग है लोकतांत्रिक राजनीतिक जो नागरिक शा नागरिक शास्त्र है, जहाँ से 15 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। चौथा भाग इसका है आर्थिक विकास की समझ अर्थशास्त्र, जो 15 नंबर का। इस प्रकार से टोटल 70 नंबर का आपका लिखित परीक्षा होगा। और फ्रेंड्स, आपका प्रोजेक्ट कार्य जो होगा 30 नंबर का होगा। इस प्रकार से टोटल आपको 100 नंबर का पेपर होता है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अब देखते हैं कि किस टॉपिक में कौन-कौन सा टॉपिक आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। फ्रेंड्स, इकाई फर्स्ट में हम देखते हैं इतिहास, जिसमें भारत और समकालीन विश्व है, जो इसका दो है। यहाँ से 20 अंक का प्रश्न आएगा, ये खंड वन है। अब देखिए फ्रेंड्स, खंड वन है तो यहाँ से देखिए कि कितना नंबर का प्रश्न आने वाला है, टोटल आठ नंबर का। घटनाएँ और प्रक्रियाएं, पहला भाग इसमें से आपको पढ़ना रहेगा, यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय। अब देखिए फ्रेंड्स, जो यूरोप में राष्ट्रवाद है, इसमें से तीन पॉइंट ही आपको पढ़ना। पहला पॉइंट पढ़ना है कि 1830 ईस्वी के बाद यूरोप में राष्ट्रवाद के बारे में पढ़ना है। दूसरा पॉइंट फ्रेंड्स आपको है कि जोसेफ मैत्सिनी आदि के विचार के बारे में पढ़ना है। तीसरा है कि पोलैंड, हंगरी, इटली, जर्मनी और ग्रीस आंदोलन की समानताएं विशेषताओं के बारे में पढ़ना है। तो इस प्रकार से पहले पॉइंट में यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय के बाद तीन पॉइंट ही आपको पढ़ना है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, आपका दूसरा पॉइंट आपका है कि भारत में राष्ट्रवाद। अब देखिए इसमें सिलेबस में क्या क्या आ जाता है। पहला पॉइंट है कि प्रथम विश्व युद्ध का प्रभाव, खिलाफत, असहयोग एवं विभिन्न आंदोलनों के मध्य विचारधाराएं क्या थी, नमक सत्याग्रह के बारे में पढ़ना है, जनजातियों, श्रमिकों एवं किसानों के आंदोलन के बारे में पढ़ना है। फिर इसके बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन की सीमाएं क्या हैं। पांचवा नंबर के सामूहिक अपनत्व की भावना, ये आपके सभी टॉपिक आपके हैं। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं खंड दो।
खंड दो में फ्रेंड्स है जीविक अर्थव्यवस्था एवं समाज के बारे में बताया गया है, जहाँ से आपके पेपर में सात अंक का प्रश्न पूछा जाएगा। यहाँ से तीसरा पॉइंट आपका कि भूमंडलीकृत विश्व का बनना। इसमें भी पॉइंट को देखते हैं कि इस चैप्टर में कौन-कौन सा पॉइंट आपको पढ़ना है। इसमें है आपका पूर्व आधुनिक विश्व के बारे में, फिर दूसरा है कि 19वीं शताब्दी यानी कि 1815 से लेकर 1914 विश्व अर्थव्यवस्था उपनिवेशवाद के बारे में पढ़ना है। फिर इसके बाद तीसरा पॉइंट आपको पढ़ना है कि महायुद्धों के मध्य अर्थव्यवस्था में आर्थिक महामंदी घोर निराशा के बारे में पढ़ना है। अब अगला पॉइंट है कि विश्व अर्थव्यवस्था का पुनर्निर्माण वैश्वीकरण की शुरुआत के बारे में आपके पेपर में पढ़ना है। ठीक है, ये पॉइंट अपने बुक में फ्रेंड्स ट्रिक लगा लीजिएगा और इन्हीं पॉइंटों को ही सिर्फ आप पढ़िएगा और इन्हीं पॉइंटों से ही आपके सिलेबस में पेपर आएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, अगला देखते हैं यहाँ पे औद्योगिकरण का युग। पहला पॉइंट है औद्योगिक क्रांति से पहले एवं औद्योगिक परिवर्तन की गति। दूसरा है उपनिवेशों, उपनिवेशों में औद्योगिकरण। तीसरा पॉइंट पढ़ना रहेगा कि प्रारंभिक उद्यमी और कामगार। अगला पॉइंट है औद्योगिक विकास का अनुष्ठापन, वस्तुओं के लिए बाजार। ये सभी पॉइंट आप किताब पे निशान लगा के पढ़ लीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, अगला पॉइंट है खंड तीन, जिसमें रोजाना की जिंदगी, संस्कृति और राजनीति के बारे में आपको पढ़ना है। चलिए देखते हैं यहाँ पे कौन कौन सा पॉइंट पढ़ना है इसमें। देखिए यहाँ पे है कि मुद्रण संस्कृति और आधुनिक विश्व के बारे में पढ़ना है, जिसमें से आपका पहला पॉइंट है यूरोप में मुद्रण का इतिहास, 19वीं सदी में भारत में प्रेस का विकास, राजनीतिक सार्वजनिक विवाद और मुद्रा संस्कृति से संबंधित आपको इन सभी टॉपिकों की तैयारी करना है। अब देखिए फ्रेंड्स, आपसे मानचित्र से संबंधित भी सवाल हर साल बोर्ड के एग्जाम पूछता है, तो आपका ये पाँच नंबर का मानचित्र से संबंधित प्रश्न पूछा जाएगा, जिसमें कौन-कौन से टॉपिक से आपके मानचित्र वाले सवाल बनते हैं, उन टॉपिकों को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, <coughs> सॉरी, यहाँ इतिहास, भारत का रूपरेखा, राजनीतिक मानचित्र के बारे में, जिससे अध्याय तीन है, जिसे भारत में राष्ट्रवाद जो 1918 से लेकर 1930 के बीच में, जिसमें दर्शाना और नामांकन पहचान करना रहता है। दूसरा पहला पॉइंट इसमें आता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन, जैसे कलकत्ता कहाँ पे हो, सितंबर 1920, नागपुर सितंबर 1920, दिसंबर 1920, मद्रास, लाहौर, ये सभी आपको मानचित्र में दिखाना रहता है। फ्रेंड्स, आपको मानचित्र से संबंधित आपको एक वीडियो अपलोड कर देंगे, जिससे आपको सभी पॉइंट बता दिया जाएगा कि कौन सा पॉइंट कहाँ पे है। देखिए दूसरा वाला है, ये आपका भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के महत्वपूर्ण केंद्र, असहयोग आंदोलन और सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित। देखिए पहला है चंपारण नील की खेती वाले किसानों का आंदोलन, यानी चंपारण बिहार में है। दूसरा खेड़ा जो गुजरात में है, किसान सत्याग्रह है। तीसरा पॉइंट है अहमदाबाद गुजरात सूती मिल श्रमिकों का सत्याग्रह है। अगला है अमृतसर पंजाब जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था यहाँ पे। अब देखिए फ्रेंड्स अगला वाला पॉइंट आपका है चौरी चौरा जो उत्तर प्रदेश में है, असहयोग आंदोलन का उद्घोषण हुआ था। छठवां है कि डांडी गुजरात सविनय अवज्ञा आंदोलन। फ्रेंड्स जितने भी आपको बताएँ यहाँ पे पॉइंट, वही पॉइंट आपको क्या करना है, मानचित्र पे दिखाना है और पाँच नंबर के प्रश्न रहेगा। अब देखिए फ्रेंड्स दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों हेतु मानचित्र कार्य से संबंधित पाँच प्रश्न पूछे जाएंगे। जो दृष्टिबाधित है, जो देख नहीं सकते हैं, उससे संबंधित भी आपके प्रश्न पूछे जाते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे देखते हैं इकाई दो, अभी तो इकाई एक में देखा जा रहा था, अब इकाई दो दिखा देखेंगे, जिसमें समकालीन भारत टू भूगोल। अब देखिए यहाँ बीस अंक का आएगा, इकाई फर्स्ट से जब आने वाला आपका नौ नंबर का आएगा। अब देखिए इसमें पॉइंट को देखिए, पहला पॉइंट आपको पढ़ना है, ये किताब में आप ट्रिक लगा लीजिए कि ये ये सिर्फ पॉइंट ही पढ़ना है, इसके अलावा कोई पॉइंट होगा तो उसको आप निगलेक्ट कर दीजिएगा, ठीक है। देखिए आपका है कि संसाधन एवं विकास, ठीक है, संसाधन नियोजन की आवश्यकता, प्राकृतिक संसाधन एवं संसाधन के रूप में, भूमि मिट्टी के प्रकार तथा वितरण, भू उपयोग के प्रारूप में परिवर्तन, भू क्षरण, इन सभी पॉइंटों के बारे में फ्रेंड्स पढ़ना है। इसको आप एक बार निशान लगा लीजिए, उसी पॉइंट को आप बार बार पढ़ते रहिएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स अब अगला पॉइंट आपका है वन एवं वन जीव संरक्षण से संबंधित। भारत में वनस्पति जगत, प्राणी जगत, भारत में वन और वन्य जीव का संरक्षण, समुदाय और वन संरक्षण, इसके बारे में पढ़ना है। अगला जल संसाधन के बारे में पढ़ना है। देखिए संसाधन, वितरण, उपयोग, बहुउद्देशीय जो परियोजनाएं हैं उनके बारे में, जल की दुर्घटना, संरक्षण एवं प्रबंध की आवश्यकता, वर्षा जल संचयन के बारे, इन सभी बारे इन, इन सभी के बारे में आपको पढ़ना है। अब देखिए फ्रेंड्स अगला पॉइंट आपका आ जाता है चौथा कृषि के बारे में, कि कृषि के प्रकार के बारे में, मुख्य फसल, सस्य प्रारूप, तकनीकी तथा संस्थागत सुधार, उनका प्रभाव, इन सभी पॉइंटों को भी आपको पढ़ना है। अब देखिए फ्रेंड्स अगला पॉइंट इकाई टू है, जिसमें से आपको छः अंक का प्रश्न आएगा। अब देखिए प्रश्न नंबर पांचवा इसका भाग है कि खनिज तथा ऊर्जा संसाधन के बारे में। अब देखिए खनिजों के प्रकार, वितरण, केवल मानचित्र कार्य ही पढ़ना है इसके लिए, ठीक है। खनिजों के उपयोग तथा आर्थिक महत्व, संचरण, संरक्षण, ऊर्जा संसाधन के प्रकार, परंपरागत तथा गैर परंपरागत, वितरण तथा उपयोग एवं संरक्षण के बारे में पढ़ना है।
अगला पॉइंट है फ्रेंड्स, विनिर्माण उद्योग, इसके बारे में प्रकार, विनिर्माण उद्योग के प्रकार के बारे में, ठीक है। वितरण, केवल मानचित्र कार्य ही इसका पढ़ना है। इसके अलावा राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था उद्योगों का योगदान, औद्योगिक प्रदूषण तथा पर्यावरण निम्नीकरण, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, अगला पॉइंट आपका है, यहाँ से देखते हैं सातवां, राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाओं के बारे में, संचार एवं परिवहन के साधनों का महत्व, व्यापार तथा पर्यटन, ये सभी जितने भी पॉइंट है फ्रेंड्स आप किताब पे लगा के सिर्फ इसी पॉइंट को आप पढ़िएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, मानचित्र से संबंधित आपके पाँच अंक क्या आएंगे। देखिए आपको क्या करना है, भूगोल से पढ़ना है, भारत का रूपरेखा, राजनीतिक मानचित्र में देखिए कौन कौन सा पॉइंट आपको पढ़ना है जहाँ से मानचित्र वाले सवाल बनते हैं। संसाधन और विकास के बारे में, मुद्राओं के प्रमुख प्रकारों की पहचान के बारे में पढ़ना रहता है। इसके अलावा अध्याय तीन में है जल संसाधन, दर्शाना एवं नामांकन। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो बांध है, बांध हर साल आपके पेपर में आता रहता है। यह बांध जो है इसी को आपको पढ़ना है। सलाल बांध, भाखड़ा नांगल, टेहरी, राणा प्रताप, सरदार सरोवर, हीराकुंड, नागा अर्जुन और तुंगभद्रा, ये सभी बांधों को पढ़ना और किस नदी पे है इसको भी आपको साथ में पढ़ना है, ठीक है। अब देखिए कृषि से संबंधित आपके मानचित्र सवाल जो बनते हैं देखते हैं। केवल पहचान आपको करना है, चावल एवं गेहूं के प्रमुख क्षेत्र कौन कौन से हैं उसका पहचान करना रहता है। प्रमुख सबसे बड़े उत्पादक राज्य जैसे गन्ना, चाय, कॉफ़ी, रबड़ और जूट, इसी के बारे में आपको पढ़ना रहता है। और जो दृष्टिबाधित जो परीक्षार्थी उनके लिए भी मानचित्र के कार्य में प्रश्न दिए जाते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, अगला आपका इकाई है इकाई तीन, यहाँ से पाँच पंद्रह अंक का सवाल पूछा जाता है। अब यहाँ पे देखिए लोकतांत्रिक राजनीति है, जिसमें से नागरिक शास्त्र के देखेंगे इकाई वन में, अध्याय वन एवं टू में देखते हैं। सत्ता की साझेदारी एवं संघवाद के बारे में आपको पढ़ना है। लोकतांत्रिक देशों में सत्ता की साझेदारी क्यों और कैसे है, कैसे शक्ति की संघीय विभाजन राष्ट्रीय एकता में सहायक रहा है, किस सीमा तक विकेंद्रीकरण ने इस उद्देश्य की पूर्ति की है, लोकतंत्र किस प्रकार से विभिन्न सामाजिक समूहों की समायोजित करता है, इन सभी पॉइंटों का आपको फ्रेंड्स पढ़ना है। अब देखिए फ्रेंड्स, अगला पॉइंट है आपका अध्याय तीन की जाति के बारे में, धर्म के बारे में, लैंगिक मसले के बारे में पढ़ना है, जिसमें से क्या लोकतांत्रिक व्यवस्था में विभाजित निहित है इसके बारे में, जाति का राजनीतिक और राजनीति का जाति पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, किस प्रकार के लैंगिक भिन्नता भेद न राजनीति के प्रभावित किया है, किस प्रकार के सांप्रदायिक विभाजन लोकतंत्र को प्रभावित किया, इन सभी पॉइंटों को पढ़िएगा। अब देखिए इकाई टू है, जहाँ से छः अंक का प्रश्न आएगा।
अध्याय चार, जिसमें राजनीतिक दल के बारे में पढ़ना है फ्रेंड्स। प्रतियोगिता और प्रतिवाद संघर्ष में राजनीतिक दलों की क्या भूमिका होती है, भारत में प्रमुख राष्ट्रीय एवं क्षेत्रीय दल कौन-कौन से, इसके बारे में आपको पढ़ना है फ्रेंड्स। इसके बाद इसका जो पॉइंट नंबर टू है, अध्याय पाँच, लोकतंत्र के परिमाण के बारे में यहाँ पे बताते हैं फ्रेंड्स। क्या लोकतंत्र को उसके परिणामों से आकलित किया जा सकता है या किया जाना चाहिए? कोई भी व्यक्ति लोकतंत्र से क्या तार्किक अपेक्षाएँ कर सकता है? क्या भारतीय लोकतंत्र इन अपेक्षाओं की पूर्ति करता है? यह सभी पॉइंट आप फ्रेश पढ़ लीजिए, यही सभी पॉइंट आपके बोर्ड के एग्जाम में यहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे। अब फ्रेंड्स इकाई फोर है, जहाँ पे आर्थिक विकास की समझ यानी अर्थशास्त्र के बारे में पढ़ना है, जहाँ से पंद्रह नंबर के आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न बनते हैं। यहाँ पे इकाई फर्स्ट है, जहाँ से नौ अंक का प्रश्न आएगा। यहाँ से देखिए आपको विकास के बारे में, विकास की पारंपरिक अवधारणा, राष्ट्रीय आय तथा प्रति व्यक्ति आय, आय और अन्य लक्ष्य, औसत आय, आय और अन्य मापदंड, शिशु मृत्यु दर, विकास की धरणीयता, इसके बारे में पढ़ना है। दूसरा पॉइंट है कि भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक, जैसे आर्थिक क्रियाओं के क्षेत्र, क्षेत्र में ऐतिहासिक परिवर्तन, तृतीय क्षेत्र का बढ़ता महत्व, रोजगार सृजन, कार्य क्षेत्रों का विभाजन, संगठित तथा असंगठित, असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों के संरक्षण के उपाय, यह सभी पॉइंट आपको पढ़ लेना है। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको यहाँ पे पढ़ना है मुद्रा तथा साख, इस पॉइंटों का आप एक बार ध्यान से पढ़ लीजिएगा कि यही पॉइंट आपके सिलेबस में है। अब देखिए फ्रेंड्स इकाई टू है, जहाँ से छः अंक का प्रश्न पूछा जाएगा, जहाँ से आपको पहला पढ़ना रहता है भूमंडलीकरण तथा भारतीय अर्थव्यवस्था यानी वैश्विकरण। इसमें विभिन्न देशों में उत्पादन, विदेशी व्यापार तथा विभिन्न बाजारों का आपस में जुड़ना, वैश्वीकरण क्या है, कारक, विश्व व्यापार संगठन, न्याय संगत वैश्वीकरण, इन सभी पॉइंटों पे आप निशान लगा लीजिए, यही पॉइंट आपको पढ़ना है। इसके अलावा फ्रेंड्स आपका है पांचवा पॉइंट देखते हैं यहाँ पे, तो उपभोक्ता अधिकार यानी उपभोक्ता का शोषण कैसे होता है, एक या दो साधारण केस का अध्ययन के बारे में, उपभोक्ता के शोषण के कारण, उपभोक्ता जागरूकता का उदय, बाजार में उपभोक्ताओं को कैसे होना चाहिए, उपभोक्ता संरक्षण में सरकार की भूमिका। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके जो लिखित सत्तर नंबर का पेपर होने वाला है, आपको पूरा टोटल सिलेबस बता दिया है। अब फ्रेंड्स जो तीस नंबर का प्रैक्टिकल का पेपर होता है, यह आपके स्कूल के द्वारा, जिस स्कूल में पढ़ रहे होंगे उस स्कूल के द्वारा, शिक्षकों के द्वारा वो प्रैक्टिकल कार्य करवा दिया जाता है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए प्रोजेक्ट जो कार्य है, इसको पूरा एक बार आपको दिखा देता है, आप सरसरी निगाह से पढ़ लीजिएगा कि यही टॉपिक आपको पढ़ना है और यही प्रैक्टिकल में है। आपके देख लीजिए एक बार ध्यान से देखिए फ्रेंड्स कि कौन कौन सा टॉपिक है। तो फ्रेंड्स यहाँ तक आपका टोटल समाजिक विज्ञान का आपका सिलेबस था। देखिए फ्रेंड्स, किसी भी सब्जेक्ट का यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो उसका सिलेबस जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सिलेबस के अकॉर्डिंग यदि आप पढ़ते हैं तो उसी सिलेबस में से ही आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में प्रश्न बनते हैं। ठीक है, ये यहाँ पे आप समाजिक विज्ञान का पूरा सिलेबस आप एक बार ध्यान से देख लीजिएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, आप जिस सब्जेक्ट पे आपको सिलेबस का पूरा वीडियो चाह रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दें, उस पर आपको वीडियो बना के प्रोवाइड कर देंगे। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।